दोस्तों अगर आप Bank of Baroda के नेट बैंकिंग का ट्रांजैक्शन पासवर्ड चेंज करना चाहते हो या फिर रीसेट करना चाहते हो तो वो आप सिंपल स्टेप्स फॉलो करके कैसे कर सकते हो यही बताने वाला हूँ। वैसे अगर आप चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों ट्रांजैक्शन पासवर्ड और ट्रांजैक्शन पिन में कंफ्यूज मत हो जाना, क्योंकि ट्रांजैक्शन पिन हम BOB world application के अंदर यूज करते हैं कोई भी ट्रांजैक्शन कंप्लीट करने के लिए, लेकिन यहाँ मैं ट्रांजैक्शन पासवर्ड की बात कर रहा हूँ जो BOB world internet banking में होता है। तो ट्रांजैक्शन पासवर्ड बनाने के लिए या फिर चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउजर ओपन करके BOB net banking search करना है। यहाँ पे लिंक मिल जाएगा, लिंक को सिलेक्ट कर लीजिए, लॉगिन पेज मिल जाएगा तो लॉगिन ऑप्शन पे टैप करके BOB world internet net banking select कर लेना है। हम आ जाएंगे यहाँ पे लॉगिन पेज के ऊपर, जहाँ पे सबसे पहले यूजर आईडी एंटर करना है। तो आप आपका यूजर आईडी एंटर कीजिए और लॉगिन के ऊपर टैप करके आगे के पेज पे चले जाइए। अगर आपको आपका यूजर आईडी नहीं पता है तो यहाँ पे फॉरगॉट यूजर आईडी का ऑप्शन मिलता है। अब यूजर आईडी कैसे पता करें, इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाया है तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे यूजर आईडी एंटर कीजिए और सिंपली लॉगिन कर दीजिए। यूजर आईडी एंटर करके जब आप लॉगिन के ऊपर टैप करोगे तो आपको ये पर्टिकुलर पॉपअप जो है मिल जाएगा। यहाँ पे आपको आपका मोबाइल नंबर सबसे पहले एंटर करना है और मोबाइल नंबर एंटर करने से पहले आपको 91 कोड एंटर करना है। तो 91 कोड एंटर कीजिए और उसके बाद में आपका मोबाइल नंबर एंटर करके कंटिन्यू कर दीजिए। मोबाइल नंबर मैंने एंटर कर दिया है, कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पे हमारे मोबाइल नंबर के ऊपर एक OTP receive होगा जो हमें यहाँ पे एंटर करके कंटिन्यू कर देना है। अब जैसे ही आप OTP enter करके आगे बढ़ जाओगे तो यहाँ पे नेक्स्ट पेज के ऊपर आपको आपका पासवर्ड एंटर करना है, उसके बाद में कैप्चा एंटर करके लॉगिन करना है। लेकिन हमें इस वीडियो में लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें ट्रांजैक्शन पासवर्ड रीसेट करना है या फिर बनाना है। तो उसके लिए जब आप इस पेज पे आ जाओगे तो नीचे सेट पासवर्ड और फॉरगॉट पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, सिलेक्ट कर लीजिए। और नेक्स्ट वापस एक बार आपको पॉपअप मिल जाएगा जिसमें तीन ऑप्शन आपको मिलते हैं। तो पहला ऑप्शन है यहाँ पे रीजनरेट साइन ऑन और ट्रांजैक्शन और बोथ पासवर्ड। और यहाँ पे दो ऑप्शन और मिल जाते हैं जहाँ पे आपको regenerate password using debit card का ऑप्शन मिलता है और regenerate sign on using QNA and OTP। तो हमें पहला ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट करना है क्योंकि हमें ट्रांजैक्शन पासवर्ड बनाना है और सिलेक्ट करके आप सिंपली कंटिन्यू कर सकते हो। अब एक बार फिर से आपको मोबाइल नंबर एंटर करने के लिए कहेगा तो 91 एंटर कीजिए और फिर आपका मोबाइल नंबर एंटर करके कंटिन्यू कर दीजिए। मोबाइल नंबर एंटर कर दिया है, कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पे आपको आपके मोबाइल पे और ईमेल आईडी पे OTP receive होगा, तो एक एक करके दोनों OTP आपको एंटर करना है और कंटिन्यू कर देना है। अब यहाँ पे दोनों OTP मैंने एंटर कर दिए है दोस्तों, सिंपली कंटिन्यू पे टैप करेंगे। कंटिन्यू पे टैप करने के बाद एक और पॉपअप स्क्रीन आपको मिलेगी। अब यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, रीसेट साइन ऑन पासवर्ड हमें नहीं करना है, reset sign on and transaction password हमें दोनों भी रीसेट नहीं करना है, हमें सिर्फ ट्रांजैक्शन पासवर्ड रीसेट करना है। तो हम तीसरा ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तीसरा ऑप्शन रीसेट ट्रांजैक्शन पासवर्ड है, सिलेक्ट करके कंटिन्यू कर दीजिए। अब यहाँ पे हम रीसेट पासवर्ड वाले पेज पे आ जाएंगे तो पासवर्ड पॉलिसी आप पढ़ सकते हो कि कितने कैरेक्टर्स का पासवर्ड यहाँ पे होना चाहिए, क्या क्या स्पेशल कैरेक्टर्स होने चाहिए पासवर्ड के अंदर। तो ये सारी चीज़ें पढ़िए और उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे आपका नया ट्रांजैक्शन पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए। तो जल्दी से करते हैं। तो यहाँ पे आपको नया वाला पासवर्ड दोस्तों दो बार एंटर करना है, एक बार एंटर करने के बाद रीटाइप करना है और उसके बाद में आपको सिंपली डन कर देना है। अब दोनों पासवर्ड मैंने एंटर कर दिए हैं, सिंपली गो ऑप्शन पे टैप करेंगे।
और यहाँ पे आप देख सकते हो हमने सक्सेसफुली transaction password change कर दिया है। अब लॉगिन पेज पे जाना है और लॉगिन पेज पे जाने के बाद आप नेट बैंकिंग में जो है आराम से लॉगिन कर सकते हो। अब ट्रांजैक्शन पासवर्ड कभी कभार ट्रांजैक्शन पिन को रीसेट करने के लिए भी यूज़ किया जाता है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, तो ये ज़रूर से याद रखना और कंफ्यूज मत हो जाना ट्रांजैक्शन पासवर्ड और ट्रांजैक्शन पिन के बीच में, दोनों अलग चीज़ें हैं। तो अगर आपको याद नहीं रहेंगे तो आप मोबाइल के अंदर नोट्स में जो है यहाँ पे मेंशन करके या सेव करके रख सकते हो, ताकि आपको फ्यूचर में अगर आप भूल जाओ तो वहाँ से आप प्रेफर कर सको या फिर रेफर कर सको। तो बस दोस्तों यही सिंपल तरीका है जिसकी मदद से आप BOB world application या फिर इंटरनेट बैंकिंग का जो है ट्रांजैक्शन पासवर्ड चेंज कर सकते हो या फिर रीसेट कर सकते हो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।